Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर लें ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ नरक निवारण चतुर्दशी के बारे में। जी हाँ, साथ में बताऊंगी पूजा विधि। नरक निवारण चतुर्दशी व्रत से कट जाते हैं सभी पाप। भगवान शिव को इन उपायों से करे खुश। शिव पुराण के अनुसार नरक निवारण चतुर्दशी के दिन पर्वतराज हिमालय ने पुत्री पार्वती की शादी के लिए शिव के पास भेजा था प्रस्ताव। बिहार व खासकर मिथिलांचल में धूमधाम से मनाया जाता है ये पर्व। भगवान शिव की उपासना से खत्म होते हैं सभी पाप। नरक निवारण चतुर्दशी पूजा विधि। सूर्य उदय से पहले उठकर स्नान कर भगवान शिव की पूजा की जाती है। विधि विधान से भोलेनाथ की पूजा अर्चना करनी चाहिए। इसके अलावा भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए बेलपत्र और बेर अर्पित करना चाहिए। बाद में शिवजी की पाठ और आरती कर भोग लगाना चाहिए। शाम के समय में बेर खाकर व्रत का पारण करना चाहिए। नरक निवारण चतुर्दशी के दिन मंदिरों में रुद्राभिषेक, श्रृंगार और जलाभिषेक होता है। मान्यता है कि इस व्रत को नर्क की यातनाओं से बचने के लिए किया जाता है। खासकर बिहार में इस व्रत को महाशिवरात्रि की तरह मनाया जाता है। पौराणिक कथा पौराणिक कथा के अनुसार आज के दिन ही शिव पार्वती का विवाह तय हुआ था। आज से ठीक एक महीने बाद फाल्गुन कृष्ण पक्ष चतुर्दशी को शिव पार्वती की विवाह हुआ था। इस दिन को महाशिवरात्रि के रूप में मनाया जाता है। कई लोग इस इस दिन भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए व्रत रखते हैं। माघ कृष्ण पक्ष चतुर्दशी 20 जनवरी दिन शुक्रवार को पूर्वाषाढ़ नक्षत्र व हर्ष व स्वार्थ सिद्धि योग में नरक निवारण चतुर्दशी व्रत मनाया जाएगा। ये योग पूरे दिन रहेगा। ऐसे में श्रद्धालु पूरे दिन व्रत कर भगवान शिव की पूजा अर्चना करेंगे। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार वर्ष में कुल 24 चतुर्दशी होते हैं। इनमें नरक निवारण चतुर्दशी का अपना विशेष महत्व है। व्रत से पाप कर्म के बुरे प्रभाव से मुक्ति मिलती है। ये पर्व बिहार के अन्य हिस्सों के साथ ही मिथिलांचल में अधिक महत्वपूर्ण रूप से मनाया जाता है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये नरक निवारण चतुर्दशी पूजा विधि? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.